जैसा कि आपको पता है एटीन्थ ऑफ मार्च को जैन सेशन का O level और A level रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो आप में से जिन साथियों ने चारों पेपर कंप्लीट कर लिए हैं, आपका प्रोजेक्ट सबमिट है, तो आपके पास एक डाउट है, एक सवाल है कि सर मेरा certificate कब तक इशू किया जाएगा। तो आपको बता दें कि जो आपका certificate है हो सकता है आज ही आ जाए, हो सकता है कल आए, हो सकता है कि एक हफ्ते के बाद में आए, हो सकता है तीस दिन के बाद में आए, हो सकता है कि नब्बे दिन का टाइम लग जाए। लेकिन जो नॉर्मली certificate है ये आप लोगों का आने में लगभग एक महीने का टाइम लग जाता है। बट कई केस में ऐसा देखा गया है जिस दिन आपका प्रोजेक्ट आपके डैशबोर्ड पे अपडेट हो जाता है, जस्ट उसके अगले दिन भी कई लोगों के certificate रिलीज़ कर दिए जाते हैं। तो जो certificate है ये कब आएगा इसका कोई भी एक फिक्स रिप्लाई नहीं है। हो सकता है एक दिन में आ जाए, दो दिन में आ जाए, पाँच दिन लग जाए, एक हफ्ता लग जाए, एक महीना लग जाए, या फिर तीस दिन भी लग सकते हैं और नब्बे दिन भी लग सकते हैं। तो सिंपली क्या करना है आपको, अगर आपने चारों पेपर कंप्लीट कर लिए हैं, आपका प्रोजेक्ट भी सबमिट है, तो आपको NIELIT की वेबसाइट पे जाकर चेकआउट करना होगा। आपको चेक करना होगा कि आपका certificate आया है या फिर नहीं आया है। या फिर आप एक काम भी कर, कर सकते हो, जो भी आपकी डिटेल्स हैं, लाइक आपका नाम, registration number, date of birth और जो आपके डैशबोर्ड का स्क्रीनशॉट है वो, इन सभी के साथ में आप NIELIT को मेल करके पूछ सकते हो कि सर मेरा नाम ये है, रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, मैंने चारों पेपर और प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया है, मेरा certificate कब तक आएगा। तो आप मेल के थ्रू भी पूछ सकते हो कि कितना टाइम लगने वाला है, बट इसका कुछ फिक्स टाइम नहीं होता है। अगर आप लोगों का प्रोजेक्ट सबमिट नहीं है तो हमारे थ्रू आप अपना O level का प्रोजेक्ट सबमिट करवा सकते हो। साइड में आप लोगों को व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस पर आप कॉन्टैक्ट कर लीजिए। आपको पता ही है, क्या पता है कि प्रेजेंट टाइम में, एक मिनट हैंग कर रहा है क्या, प्रेजेंट टाइम में आप लोगों के जो भी डाउट्स हैं उसके रिगार्डिंग मैंने आप लोगों को अपनी वेबसाइट पे एक पेज प्रोवाइड कर दिया है, जिसका लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में दे दिया है। तो आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हो कि certificate को कैसे डाउनलोड करना है, सिग्नेचर को कैसे वैलिडेट करना है और भी जो भी आपके डाउट्स हैं उनको आप वहां से सॉल्व कर सकते हो। कोई डाउट है तो उसे आप कमेंट आउट कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, thank you.